हेलो स्टूडेंट्स, आज साइंस क्लास में हम कैरी ऑन करेंगे फन विथ मैग्नेट्स। इसके पहले आपने पढ़ा है, ये कंपास वगैरह पहले चला था। मैंने आपको रुद्राक्ष के माले का भी कंपैटिक मैंने आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन दिखाया था। आज कुछ और भी इसके नियम के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। Like poles repel, unlike poles attract each other. आपने देखा होगा मैग्नेट्स को कि जैसे स्पीकर वाले मैग्नेट आपने देखे होंगे, सभी मैग्नेट्स होते हैं, आपने खेला होगा। ये दो हम मैग्नेट जब एक दूसरे की तरफ लेके आते हैं तो इसमें दो कंडीशन बनती है, ठीक है। पहला कंडीशन वो होता है जब ये दोनों हिस्से क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, ठीक है। और दूसरा जो कंडीशन होता है वो ये होता है कि ये दोनों हिस्से क्या होते हैं, एक दूसरे से दूर जाते हैं। ये क्यों होता है? पहला कंडीशन हम जब बात करेंगे कि ये जो चिपकते हैं, यानी कि जब दो चुंबक क्या हो जाते हैं, हम जब पास लाते हैं तो ये क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि एक चुंबक का ये कौन सा हिस्सा है, नॉर्थ हिस्सा है, और एक चुंबक का ये कौन सा हिस्सा है, साउथ। कोई भी हो सकता है, ये भी नॉर्थ हो सकता है, ये भी नॉर्थ हो सकता है, लेकिन एक हिस्सा नॉर्थ होगा, दूसरा हिस्सा क्या होगा, साउथ होगा। अपोजिट होंगे दोनों, तब ये दोनों चिपकेंगे। समझ में आई बात? लेकिन दूसरा कंडीशन ये है कि हम जब एक दूसरे के पास लाते तो ये चिपकते नहीं हैं, क्या हो जाते हैं, दूर भागते हैं। कहाँ भागते हैं? दूर भागते हैं। इससे ये पता चल रहा है कि जो हिस्सा चुंबक का हमने रखा है एक दूसरे के सामने वो क्या है, सेम है, या तो वो नॉर्थ है या फिर वो साउथ है। समझ में आ रही बात? तो नॉर्थ और नॉर्थ कभी नहीं मिलेंगे, साउथ और साउथ कभी नहीं मिलेंगे, ठीक है, ये दूर जाके भागेंगे। तो ये जो नियम है कि चुंबक, दो चुंबक लाने पर कभी वो चिपक जाते हैं और कभी वो दूर जाते हैं, तो चिपकेंगे तब जब वो नॉर्थ और साउथ होंगे, ठीक है, या साउथ या नॉर्थ होंगे। जब नहीं चिपकेंगे तो या तो वो नॉर्थ प्लस नॉर्थ हो रहे हैं या फिर साउथ प्लस साउथ हो रहे हैं। तो ये जो नियम है चुंबक के मैग्नेट्स के चिपकने का या फिर दूर होने का, इसको लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहते हैं। ओके।
Like poles repel while unlike poles attract. एक पोल जो है यानी कि समान जो ध्रुव है, नॉर्थ नॉर्थ वो दूर भगेंगे, साउथ साउथ दूर भगेंगे। जब ये अलग अलग होंगे तभी ये चिपकेंगे। ये प्रैक्टिकल दिखा रहा है, ठीक है, नॉर्थ और साउथ। ओके, हम पहला कंडीशन ये है, दूसरा कंडीशन ये है, यहाँ पे नॉर्थ नॉर्थ है, ये चिपकेगा नहीं, नॉर्थ और साउथ चिपकेगा। यहाँ पे देखिए, ये जब समझिएगा, ये है नॉर्थ है और ये है साउथ है, तो देख रहे हैं ये वापस आ रहा है, एक दूसरे की तरफ आ रहा है, ठीक है। ये साउथ साउथ या नॉर्थ साउथ है तो ये वापस जाएगा, उधर जाएगा। यहाँ पे देखिए ये वापस जा रहा है और ये अंदर आ रहा है, ठीक है। या कन तो सिंपल सी बात है, जब पोल्स सेम होंगे तो वो एक दूसरे से दूर जाएँगे और जब अपोजिट होंगे तो वो पास आएँगे। You will notice that the, uh, when north north or south, uh, south poles of two magnets are brought close to each other, they move away from each other. This is called repulsion. ये मैंने बता दिया, जब एक ध्रुव नॉर्थ या नॉर्थ या साउथ या साउथ जब आएँगे तो एक दूसरे से क्या होते हैं, दूर जाएँगे। इसको हम रिपल्शन कहने, कहते हैं। क्या कहते हैं? रिपल्सन कहते हैं, यानी कि मैग्नेट के पोल्स का एक दूसरे से दूर जाना रिपल्सन कहलाता है। But when north south और south north poles are two magnets are brought close to each other, the magnets move to towards each other. लेकिन जब अपोजिट पोल्स एक दूसरे के पास लाए जाते हैं तो वे दूसरे के करीब आते हैं। This is called attraction. इसको हम क्या कहते हैं? अट्रैक्शन कहते हैं। तो दो टर्म हो गया ये, रिपल्सन और अट्रैक्शन। रिपल्शन क्या है? जब, अ, मैग्नेट के पोल्स दूर जाते हैं। अट्रैक्शन क्या है? जब मैग्नेट के पोल्स पास आते हैं। तो ये भी है क्वेश्चन बनता है, रिपल्शन जो है, ठीक है, वो किसमें होता है? सेम पोल्स में या अपोजिट पोल्स में? किसमें होगा रिपल्शन बताइए? सेम पोल्स में कि अपोजिट पोल्स में? गुड, अपोजिट पोल्स में। Sorry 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 mistakes. Same pole जब होंगे तो उसमें रिपल्शन होगा, अट्रैक्शन होगा अपोजिट पोल में। ये क्वेश्चन बन गया एक।
Repulsion is a sure test of magnetism. Magnetic attraction is possible between a magnet and magnetic substance. However, magnetic repulsion is impossible only between the same poles of two magnets. Hence, repulsion is a sure test of magnetism. ये मैग्नेटिज्म के टेस्ट करने का रिपल्शन जो है एक बहुत बड़ा तरीका है, क्योंकि ये उसी में होगा जब दो मैग्नेट होंगे। समझ में आ रही बात? जब मैग्नेट दो होंगे तभी रिपल्शन होगा। अगर एक मैग्नेट है और एक नॉन मैग्नेट है तो ये तो इसको चिपका ले, मतलब चिपका लेगा क्या? आ, हाँ, मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेटिक है तो चिपका लेगा, और नहीं मैग्नेटिक है तो वैसे भी दूर जाएगा। हल्का सा भी मैग्नेट है तो वो चिपकाएगा। आ, ये अट्रैक्शन से भी होगा, रिपल्शन से दूर जाएगा, अट्रैक्शन से चिपकेगा। यानी कि अगर वो मैग्नेट होगा तो उसको चिपका लेगा। हालांकि जो आयरन है, ठीक है, वो मैग्नेट में चिपकता है, ठीक है, जानते हैं, और ये मैग्नेटिक होता है। मैग्नेटिक क्या होता है? कोई भी चीज़ जो जिसमें मैग्नेटिज्म पाया जाता है उसे मैग्नेटिक कहते हैं। आयरन मैग्नेट नहीं है लेकिन मैग्नेट इसको चिपकाता है, तो आयरन तो इसको चिपका ही लेगा क्योंकि इसमें पोल नहीं है। मैग्नेट चिपका ले, इसमें पोल नहीं है। अगर पोल होता तो ये कभी चिपकता कभी नहीं चिपकता। तो मैग्नेटिज्म टेस्ट करने का ये एक तरीका है। अगर रिपल्शन नहीं हो रहा है तो वो मैग्नेटिक नहीं है और मैग्नेट नहीं है। मैग्नेटिक हो सकता है पर मैग्नेट नहीं है। यहाँ पे एक डायग्राम दिखाया हुआ है, ठीक है, ये दोनों चिपकेंगे, ये दोनों नहीं चिपकेंगे। ओके, अब ये चैप्टर जो है इसमें प्रैक्टिकल है, बहुत ही बढ़िया प्रैक्टिकल है। मैं चाहता था कि इस छुट्टी में मैं प्रैक्टिकल हो जाए, बट ठंडी रही तो हो नहीं पाया। कराया जाएगा इसको आगे आने वाले समय में। Magnetic poles always exist in pair. ये जो पोल हैं नॉर्थ और साउथ, ये दोनों साथ में होंगे, ठीक है, एक हिस्सा नॉर्थ होगा और एक हिस्सा साउथ होगा। The poles of a magnet can never be separated. ये अलग नहीं हो सकते, कभी भी अलग नहीं होंगे। अगर आप एक मैग्नेट को तोड़ के दो हिस्सों में बांट देते हैं तो ये मैग्नेट के जो पोल्स हैं वो दोनों में फिर से आ जाएंगे, ठीक है, ये हमेशा साथ में रहते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन हो सकता है क्या एक मैग्नेट को तोड़ के उसके मैग्नेट्स जो पोल्स हैं उनको अलग किया जा सकता है? तो नहीं, मैग्नेट को तोड़ के भी पोल्स को अलग नहीं किया जा सकता। If we take a bar magnet and cut it into two pieces, each piece will behave as a separating magnet with its own north and south poles. If, the, if these pieces are further cut or broken, each small piece acts as a complete magnet with two poles. This shows that poles of magnet always exist in pair. हम किसी मैग्नेट को कितने ही टुकड़ों में बांट दें, हर टुकड़े में ये नॉर्थ और साउथ का कॉम्बिनेशन रहेगा। द अर्थ्स मैग्नेटिज्म, दुनिया का सबसे बड़ा जो मैग्नेट है वो है हमारी earth. The earth behave like a huge bar magnet with its magnetic poles near the geographical north and south poles. The south pole of this imaginary bar magnet is near geographical north pole, whereas the north pole of the bar magnet is near the geographical south pole. ये हमारी जो धरती है, ठीक है, ये नॉर्थ और ये साउथ। समझने वाली बात यह है कि धरती के अंदर ग्रेविटी है और ये ग्रेविटी एक चुंबक की तरह काम करती है जो हर एक चीज़ को अपनी तरफ खींचती है, ना सिर्फ लोहे को बल्कि हर एक चीज़ को अपनी तरफ ही खींचती है। और पृथ्वी का जो ये ग्रेविटेशनल फोर्स है ये दोनों पोल्स पर सबसे ज़्यादा पाया जाता है। धरती जो है एक चुंबक की तरह बिहेव करती है, यानी कि अगर चुंबक की तरह बिहेव करेगी तो इसमें भी नॉर्थ और साउथ पोल होगा। वैसे तो नॉर्थ और साउथ पोल हम देखते ही हैं, जानते ही हैं, धरती का उत्तर का ऊपर का हिस्सा जो नॉर्थ है नीचे का साउथ है। लेकिन मैग्नेटिक जो पोल है, जैसा हमने पढ़ा कि हर मैग्नेट में दो पोल होते हैं, इसमें भी दो पोल हैं, नॉर्थ और साउथ। लेकिन समझने वाली बात यह है कि धरती का जो आ, साउथ पोल है, मैग्नेटिक साउथ पोल है, वो नॉर्थ पोल के पास है और जो इसका नॉर्थ पोल है वो साउथ पोल के पास है। इसीलिए कंपास हम जब करते हैं तो सुई थोड़ा सा उत्तर के इधर जाती है, बाईं तरफ जाती है। आप इतना समझ लीजिए कि ना ज्योग्राफिकल धरती के दो पोल्स हैं। कितने पोल्स हैं? दो पोल्स। एक जो है जियोग्राफिकल है, एक क्या है जियोग्राफिकल, और दूसरा क्या है मैग्नेटिक पोल है। मैग्नेटिक पोल, जियोग्राफिकल पोल ऊपर के हिस्से में नॉर्थ होता है और नीचे के हिस्से में साउथ होता है, लेकिन मैग्नेटिक पोल ऊपर के हिस्से में साउथ होगा और नीचे के हिस्से में नॉर्थ होगा। यहां भी ये अपोजिट काम करता है। समझ में आ गई बात? चलिए।
If a magnet is freely suspended, it will always come to the rest of north and south direction. हमने पढ़ा है कि हम एक जब मैग्नेट को, अ, स्वतंत्र छोड़ देंगे तो ये हमेशा नॉर्थ और साउथ में टिकेगा। अब जो हमने ये धरती का जो नॉर्थ हिस्सा है, ठीक है, ओके, नॉर्थ है, तो चुंबक नॉर्थ वाला नॉर्थ की तरफ जाता है और साउथ वाला साउथ की तरफ जाता है। अभी कैसे संभव है? हमने पढ़ा है कि नॉर्थ नॉर्थ तो मिलेगा नहीं और साउथ साउथ नहीं मिलेगा। मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। यानी कि अगर चुंबक की नॉर्थ वाली सुई नॉर्थ की तरफ रहती है तो मैग्नेटिक इसका पोल जो क्या होना चाहिए? साउथ होना चाहिए, और इधर क्या होना चाहिए? नॉर्थ होना चाहिए। ये समझ लीजिए, ये एक बहुत बड़ी बात है। North Pole points towards the geographical South Pole since it is attracted by the Earth's magnetic South Pole. Similarly, South Pole of the suspended magnet is attracted by the Earth's magnetic North Pole and therefore points towards the geographical South Pole. ये है आपका धरती और साउथ पोल ऊपर है मैग्नेटिक, नीचे है नॉर्थ पोल। इससे जब हम ट्रैवल करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड जो ट्रैवल करती है तो ऊपर जाके नॉर्थ से मिलती है। ये प्रैक्टिकल की बात है, ये जब प्रैक्टिकल होगा तो दिखाएँगे हम करके। मैग्नेटाइजेशन, अब मैग्नेटाइजेशन क्या है? मैग्नेटाइजेशन वो प्रोसेस है जिसमें किसी, अ, मैग्नेटिक एलिमेंट को मैग्नेटिक एलिमेंट को मैग्नेट में बदल दिया जाता है, ठीक है। Temporary and permanent magnets. A permanent magnet is, uh, that which always behave like a magnet. एक परमानेंट मैग्नेट क्या है? परमानेंट मैग्नेट वो मैग्नेट है जो हमेशा मैग्नेट रहता है, ठीक है। वो इंडिया में भी मैग्नेट रहेगा और कहाँ जाएगा तो, अ, यूरोप में भी जाएगा तो मैग्नेट रहेगा, मतलब वो मैग्नेट है। It is its property of attracting magnetic object is not dependent on contact with another magnet. ये मैग्नेटिज्म जो इसका है ये परमानेंट है, ये दूसरे मैग्नेट की वजह से कुछ देर के लिए नहीं हुआ। जबकि टेम्परेरी मैग्नेट क्या है? Is the, uh, that which behaves like a magnet only if touches another magnet. Temporary magnet, uh, वो मैग्नेट होते हैं जब ये दूसरे मैग्नेट के संपर्क में आते हैं और इनमें कुछ देर के लिए मैग्नेटिज्म पैदा हो जाता है।
Magnetic objects that behave like a magnet from some time, as soon as the permanent magnet is removed from it, it stops behaving like a magnet. The permanent magnets are prepared from the mixture of iron, cobalt and nickel with other elements, whereas temporary magnets are usually made of iron, cobalt and nickel. तो परमानेंट जो टेम्परेरी मैग्नेट्स हैं, जब उससे मैग्नेट हटा लिया जाता है तो उनका जो मैग्नेटिज्म है वो ख़त्म हो जाता है। अब मैग्नेट्स बनाए जाते हैं, बनाए भी जा सकते हैं। परमानेंट जो मैग्नेट हैं वो आयरन, कोबाल्ट और निकल के मिक्सचर से होते हैं, जबकि टेम्परेरी जो हैं वो आयरन, कोबाल्ट और दोनों में आयरन, कोबाल्ट और निकल पाया जाता है, ठीक है। लेकिन जो परमानेंट मैग, मैग्नेट हैं उसमें दूसरे एलिमेंट भी पाए जाते हैं परमानेंट में, जबकि टेम्परेरी में सिर्फ आयरन, कोबाल्ट और निकल पाया जाता है। अब आर्टिफिशियल मैग्नेट्स क्या होते हैं? आर्टिफिशियल मैग्नेट वो मैग्नेट होते हैं जिनको कृत्रिम तरीके से मानव मैग्नेट बनाता है। ओके, अब ये कैसे होता है? By rubbing with a single permanent magnet. जब हम एक मैग्नेट को किसी मैग्नेटिक एलिमेंट से, मैग्नेटिक थिंग से रगड़ते हैं, लगातार उसको उसके कांटेक्ट में रखते हैं, तो उस पर्टिकुलर एलिमेंट में भी मैग्नेटिज्म का क्वालिटी आ जाता है। Take a piece of iron, a bar magnet. Start rubbing the bar magnet on the piece of iron starting from one end to other end. Now lift the magnet and without changing its side, start rubbing it to the iron pieces starting from the same side and ending at the same side. Repeat this process 30-40 times. The iron piece will become a magnet, but still it is a weak magnet. Repeat the process for some more time. हम एक आयरन का पीस लेंगे और उसे मैग्नेट पर एक सिरे से दूसरे सिरे पर, ठीक है, उसको हम रब करते जाएँगे। थोड़े देर के रगड़ने के बाद वो आयरन का जो पीस है उसमें मैग्नेट की क्वालिटी आ जाएगी। हालाँकि परमानेंट नहीं होगी, थोड़ी देर के लिए होगी। ज़्यादा देर तक मैग्नेट बनाने के लिए इसको हमको काफ़ी देर तक रगड़ना पड़ेगा। दूसरा है जो by rubbing with two permanent magnet. जब दो परमानेंट मैग्नेट से हम किसी चीज़ को रगड़ेंगे तो भी मैग्नेट बनेगा। Take a piece of iron and two bar magnet. Put the opposite poles of the bar magnets on the center of the iron piece. Start rubbing magnets towards opposite.
But put the opposite poles of the bar magnets on the center of the iron piece. Start rubbing the magnets towards opposite ends of the iron piece. Repeat this process 30-40 times. The iron piece will become a magnet, but still if it's weak magnet, repeat the process. तो यही प्रोसेस जो था इसमें भी करना है, लेकिन दो मैग्नेट से लेके करना है, दोनों तरफ से घुमा के करेंगे, ये मैग्नेट बन जाएगा। इसमें थोड़ी देर के लिए मैग्नेट की क्वालिटी आ जाएगी, थोड़ी देर के लिए। इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, वो मैग्नेट जो किसकी वजह से, अ, सहायता से बनाए जाते हैं, इलेक्ट्रिक की वजह से। We can make a magnet with the help of electricity. हम बिजली की मदद से हम मैग्नेट बना सकते हैं। Magnets form due to electricity are called electromagnetics magnets. जो मैग्नेट बिजली की सहायता से बनाए जाते हैं उनको हम इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। They are temporary magnets and are now widely used in electric bells, electronic motors, fans and several other electric appliances. ये, ये सब जो हैं ये परमानेंट नहीं होते, ये टेम्परेरी मैग्नेट होते हैं जिनका आजकल टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा सक जाता है। ये घंटियों में, मोटरों में, पंखों में पाए जाते हैं। प्रोसेस ऑफ मेकिंग इलेक्ट्रोमैग्नेट्स, इसका तरीका क्या है? पहले तो क्या करेंगे, take a piece of iron and a piece of wire around the iron piece, connect one and each of the wire to one terminal each on an electric cell and leave the circuit for some time. After some time, when you remove the wire from the iron piece, it will start behaving like a magnet. The nail loses its magnetism when the cell is disconnected with the wire. यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल तरीका बनाया हुआ है। एक सेल लेंगे, सेल का प्लस से एक लंबा तार लेंगे और उसे कील में घुमाते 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 उसका दूसरा हिस्सा हम कहाँ जोड़ देंगे, माइनस में जोड़ देंगे। अब इसके बाद ये जो ये जो कील है वो क्या बन जाएगी, मैग्नेट बन जाएगी, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगी। लेकिन जब हम यहाँ से पावर देना इसको बंद करेंगे, इसका मैग्नेटिज्म क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो मैग्नेट ऐसे बनाए जाते हैं, इसीलिए पंखा आपने देखा होगा, मोटर होगा, उसमें कॉयल होता है। पंखा जब कभी बंद हो जाता है चलना तो कहते हैं इसका कॉयल जल गया होगा। कॉयल जलने का मतलब यही कॉयल है, जिससे वो क्या बन जाता है, मैग्नेट बन जाता है।
यूज़ ऑफ मैग्नेट्स, मैग्नेट्स के प्रयोग क्या है? मैग्नेट्स के बहुत प्रयोग हैं आजकल के टाइम में। हर एक चीज़ जो घूम रही है, ठीक है, या फिर जिससे आवाज़ आ रही है, वो सब उसमें मैग्नेट लगे हुए हैं। ये पंखों में, कूलर में, radio, telephone, speaker, electric motors, electric generator सब में पाया जाता है मोटर, ये magnet. Magnets are also used in electric cranes to lift iron scrap. बिजली से चलने वाले जो चुंबक होते हैं बड़े बड़े क्रेनों में आपने देखा होगा, चिपका के सामान उठा लेते हैं, उसमें मैग्नेट होता है। मेनी टॉयज आल्सो है मैग्नेट्स, बहुत सारे खिलौनों में मैग्नेट पाया जाता है। ये magnet needle use to in compass, compass में मैग्नेटिक मैग्नेट होता है। Magnets are use in maglev trains, जो दुनिया की सबसे तेज़ चलने वाली ट्रेन है मैगलेव ट्रेन जो है, उनमें मैग्नेट इस्तेमाल होता है। वीडियो एंड ऑडियो कैसेट्स कौन सा मैग्नेट स्ट्रिप, पहले वीडियो और कैसेट इस तरह से चलता था टेप रिकॉर्डर में, उसके जो आ, आ, जो टेप होती थी वो मैग्नेटिक होती थी। Credit, debit card, ATM cards magnetic strip होती है इनमें, जिसमें इंफॉर्मेशन रहती है और हम इससे काम करते हैं। डीमैग्नेटाइजेशन, अब जिस तरीके से हम मैग्नेट बनाते हैं, मैग्नेटिक करते हैं, मैग्नेटाइजेशन होता है, उसी प्रकार डीमैग्नेटाइजेशन, डीमैग्नेटाइजेशन भी होता है, यानी कि चुंबक का अपना जो चुंबकत्व है, मैग्नेटिज्म है, वो खो भी देता है, नष्ट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। कैसे? Demagnetization is the method by which a magnet loses its property and becomes an ordinary piece of iron. जब किसी भी मैग्नेट का मैग्नेटिज्म खत्म हो जाता है तो वो एक लोहे के टुकड़े जैसा हो जाता है, उसमें चुंबकत्व के गुण नहीं पाए जाते हैं। ये कैसे होता है? If the magnet is heated to a high temperature, आप किसी भी चुंबक को हाई टेम्परेचर पे हीट करेंगे तो उसका मैग्नेटिज्म क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। If the magnet is hit by a hammer many times, अगर किसी मैग्नेट को बार बार हथौड़े से कई बार मारा जाए तो उसका मैग्नेटिज्म खत्म हो जाएगा। If the magnet is drop from a height, अगर मैग्नेट ऊंचाई से गिरा तब भी उसका मैग्नेटिज्म खत्म हो सकता है। If the magnets are not stored properly, अगर मैग्नेट को आपने ठीक से देखभाल करके नहीं रखा तब भी उसका मैग्नेटिज्म खत्म हो सकता है। तो इसको बचाने के लिए हमको प्रॉपर मैग्नेट्स रखना चाहिए। कैसे? In order to maintain the property of magnet it is should be stored properly. कैसे? A bar magnet should be stored in pairs, which means that two bar magnets should be stored together. Bar magnet को रखने के लिए हमें दो बार मैग्नेट को एक साथ रखना चाहिए और अपोजिट पोल करके ऐसे करना चाहिए, एक साथ नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो फिर रिएक्शन करेंगे। ठीक है।
और इसके बाद देयर लाइक पोल्स बता दिया। पुश अप विडन टू बास, इनके ऊपर ये जो बार लकड़ी का रख देना चाहिए ताकि उनका मैग्नेटिज्म एक दूसरे को आकर्षित ना करे। A horseshoe magnet has both poles close to each other, so it is easier to store a storehouse, uh, storehouse um, horseshoe magnet, as we need to keep a piece of iron connecting the two poles of the horseshoe magnet. Horseshoe magnet होता है, उसको रखने का वो तो चूँकि आसपास ही होते हैं, एक साथ ही होते हैं और उनको आसानी से रखा जा सकता है। सीडी, मोबाइल, डीवीडी ये सब भी यहाँ से मैग्नेट को दूर रखना चाहिए, इलेक्ट्रिक से बचा के उसको रखना चाहिए, नहीं तो उसका मैग्नेटिज्म ख़त्म हो सकता है। प्रिकॉशन व्हेन यूजिंग मैग्नेट्स, हम मैग्नेट इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें सावधानी क्या बरतना चाहिए। Always use keepers for storing magnets, हमेशा मैग्नेट रखने के लिए आपको बॉक्स रखना चाहिए, ठीक है। ये लकड़ी के होते हैं जिनमें मैग्नेटिज्म नहीं पाया जाता। मैग्नेटिज्म को, मैग्नेट को कभी गरमाना नहीं चाहिए, टेम्परेचर पे नहीं रखना चाहिए, उसे हथौड़े से नहीं मारना चाहिए, क्योंकि यहाँ पढ़ चुके हैं कि मैग्नेटिज्म जो है लॉस हो जाता है। Keep magnets away from cassettes, cassette से दूर रखना चाहिए, मोबाइल फ़ोन से दूर रखना चाहिए, टेलीविज़न से, म्यूजिक सिस्टम से, कंप्यूटर और सीडीज, इन सबसे मैग्नेट को दूर रखना चाहिए। तो ये चैप्टर हुआ finish, magnet, fun with magnet. अब इसका एक्सरसाइज मैं अगले वीडियो में आपको दूंगा। Thank you, have a good day. इसको पढ़िए, देखिए बार बार, कई सारे क्वेश्चन आपको भविष्य में इससे मिलेंगे।